हेलो दोस्तों, आज हम यहाँ पर बात करेंगे IFGL Refractories Limited से रिलेटेड। कंपनी करती क्या है, कंपनी का बिजनेस मॉडल क्या है, क्या ये शेयर हमारे पास है या नहीं है, क्या हमारे पास था या नहीं है, क्या आपको लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, किसी के पास है तो क्या यहाँ पर हो सकता है क्या नहीं हो सकता, आ, उन सब चीज़ों से रिलेटेड हम यहाँ पर क्या करने वाले हैं, बात करने वाले हैं। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा ताकि आपको एक आइडिया लगता हुआ नजर आए कि एग्जैक्टली किसी शेयर को बताने के पीछे क्या रीजन हो सकता है। ठीक है, सारे आइडियाज आपको लगते हुए नजर आए। तो वीडियो में आगे बढ़ेंगे, बट उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि I am Smallcap Investor, ठीक है, हम स्मॉल कैप शेयर से रिलेटेड बातें करते हैं, तो स्मॉल कैप इन्वेस्टर है हमारे चैनल का नाम, इसे SUBSCRIBE कर लीजिए, बेल आइकन को हिट करिए, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करिए ताकि इस तरीके की वीडियोस मिलते रहे, सीखने का मौका मिलता रहे, ओके, आपको आइडियाज मिलता रहे। तो सबसे पहले तो SUBSCRIBE कर लीजिए, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन, और सीखे। सीखने का तरीका क्या है, वीडियोस जाके वीडियोस देखिए, एक एक वीडियोस देखेंगे, थोड़ी थोड़ी नॉलेज आपकी ग्रैब होती रहेगी, रिपीट करके देखेंगे और ग्रैब होती रहेगी। प्लेलिस्ट भी बना रखी है, उन्हें भी यहाँ पर रिपीट करेंगे, जब पूरा ध्यान यहाँ पर रहेगा तो पैसे डेफिनेटली बनेंगे। दूसरी बात, बारीकियां सीखनी है, ठीक है, अब यहाँ पर से तो सीखा जाएगा ही, बट बारीकियां बहुत सारी होती है जो दस मिनट में नहीं बताई जाती, ठीक है। उसके लिए पूरा एक कोर्स डिजाइन किया गया है जहाँ पर basics to advance technical research, fundamental, risk management, risk reward ratio क्या होता है, कितना यहाँ पर रिस्क लेना चाहिए, कितना नहीं लेना चाहिए, किस में लेना चाहिए, किस में नहीं लेना चाहिए, कौन सा शेयर खरीदना है, कौन सा नहीं खरीदना है, कौन सा बेचना है, कौन सा नहीं बेचना है, ये सारे आइडिया आपको लगते हुए नजर आएंगे। बीस हजार रुपए का कोर्स है और एक जनवरी दो हज़ार चौबीस से पच्चीस हजार रुपए का होने वाला है। थ्री मंथ्स की hand holding, strategy use in stock market, online notes, सब कुछ दिया जाएगा। इस कोर्स को करने के बाद दुनिया की किसी मार्केट में कुछ भी करिएगा, ठीक है ना, पैसा बनता हुआ नजर आएगा, ठीक है। उसके बाद कंडीशन है कि छह महीने से एक साल का कम से कम एक्सपीरियंस और धीरे धीरे grow. Double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven, दोनों नंबर है, दोनों नंबरों को सेव कर लीजिए, कॉन्टैक्ट करिए, ठीक है। यहाँ पर आप कोर्स के रिलेटेड डिटेल्स ले सकते हो, और अगर किसी को साथ में काम करना है, ठीक है ना, और हमारे हाँ, हमारी एक्यूरेसी का फायदा उठाना है तो इन नंबरों पे आप कांटेक्ट कर सकते हो, ठीक है, डिटेल्स ले सकते हो। डिटेल्स लेने का कोई पैसा नहीं लगता, सिंपली आप, आ, आपको एक आइडिया लग जाएगा, अगर आपकी और हमारी यहाँ पर बनेगी तो आगे बढ़ेंगे, अदरवाइज कोई परेशानी नहीं है। तो आगे बढ़ते हैं और जानते हैं IFGL से रिलेटेड। IFGL की बात करें तो सबसे पहले वार्निंग देना चाहता हूं कि ये शेयर हमारे पास था और कल ही हमने इस शेयर को निकाला है। आज दोबारा ये पांच परसेंट भागा है, ठीक है, क्यों निकाला है उससे रिलेटेड भी हम बातें करेंगे। IFGL Refractories Limited is a manufacturer of specialized refractories and uh, requisite operative uh, operating system for iron and steel industries. तो यहाँ पर हम बात करें कहीं ना कहीं आयरन और स्टील इंडस्ट्री से रिलेटेड है and it is promoted by the S K Bajoria group of India and Krosaki Harima corporation of Japan, a global leader in the refractories business. तो हम बात करें रेफ्रैक्टरी बिजनेस में, ठीक है, आयरन स्टील से रिलेटेड यहाँ पर इनके आ, काम होता हुआ नजर आता है। क्या होता है एक बार इनकी वेबसाइट पे <clears throat> आप विजिट कर लेंगे तो एक आइडिया लगता हुआ नजर आ जाएगा कि एग्जैक्टली कंपनी करती क्या है, कंपनी का बिजनेस मॉडल क्या है, ठीक है, प्रोडक्ट प्रोडक्ट पोर्टफोलियो क्या है, ये पूरा का पूरा एक आइडिया मिलता हुआ आपको नजर आ जाएगा। उनकी वेबसाइट पे आप जाइएगा, ठीक है, यहाँ पर IFGL डालिएगा, ठीक है, LGL Refractories, ठीक है, तो आपको यहाँ पर समझ में आ जाएगा कि कंपनी यहाँ पर कर क्या रही है एग्जैक्टली, ठीक है, एक आइडिया आपको लगता हुआ नजर आ जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये कंपनी है, लगभग 50 प्लस कंट्री में सर्व करती है, 10 प्रोडक्शन फैसिलिटीज है, 40 साल का से ज़्यादा का एक्सपीरियंस, 2000 से ज़्यादा इनके यहाँ पर वर्कर्स है, ठीक है, ये सब चीज़ यहाँ पर आप देख सकते हैं। आयरन एंड स्टील फाउंड्री, ठीक है, अलग अलग चीज़ों में ये कंपनी काम करती हुई नजर आ रही है, ठीक है। यहाँ पर आप इनके सॉल्यूशन से रिलेटेड देख लीजिए, सस्टेनेबिलिटी से रिलेटेड देख लीजिए, एक आइडिया लग जाएगा आपको। अब बात करते हैं सबसे पहले मार्केट कैप की बात करें, स्मॉल कैप शेयर है, उनतीस सौ सत्रह करोड़ रुपए का यहाँ पर मार्केट कैप है। पी की बात करें 25 का, इंडस्ट्री का पी 24 का है, ना तो महँगा है ना ही सस्ता है, और पी के बेस पे कभी काम नहीं करते, ठीक है, इस चीज को याद रखिएगा। बुक वैल्यू की बात करें 290 है, 808 का करंट प्राइस है, आठ सौ तिरपन रुपए पे आज शेयर गया था, उधर से थोड़ा सा करेक्ट हुआ और डेली ऐसे ही चल रहा है। इसमें आर ओ सी आर ओ ई की बात करें ठीक ठाक नहीं है, लॉन्ग टर्म का हमारा कोई विजन भी नहीं है, ठीक है, ये लॉन्ग टर्म बताती है कहीं ना कहीं। डेट की बात करें 18% का डेट है और किसी भी तरीके की कोई भी प्लेजिंग नहीं है। तो हम बात करें फाइनेंशियल्स कैसे हैं, अच्छे हैं, फेस वैल्यू 10 की फेस वैल्यू है। मैक्सिमम चार्ट पैटर्न देखोगे शेयर 2017 में आया, उसके बाद एक गिरावट हुई, फिर एक भागता हुआ नजर आया, फिर गिरावट हुई और अभी ये टॉप पर चलता हुआ नजर आ रहा है ये शेयर। अभी हम बात करें इस शेयर की तो लगभग लगभग हम आ, ये 55% के RETURN के साथ 2 से 3 महीने के अंदर अंदर इस पर्टिकुलर से <clears throat> पर्टिकुलर शेयर से कल ही निकलते हुए नजर आए हैं, ठीक है। क्यों निकले हैं और क्या हम आगे दोबारा करेंगे वो उससे रिलेटेड मैं बातें करूंगा। क्या आपको करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए वो आपका डिसीजन है, अपने इसलिए अपने फाइनेंशियल एडवाइजर और खुद की स्टडी जरूर करिएगा। सेल्स की बात करें तो यहाँ पर देखिए कंपनी के result back to back result आ रहे हैं और बैक टू बैक अच्छा शेयर है, चार सौ छप्पन रुपए का यहाँ पर सेल्स है। ओके, ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन की बात करूं 15% का मार्जिन है जो कि ईयरली और क्वार्टरली दोनों बेसिस पे अच्छा है। नेट प्रॉफिट की बात करें तो नेट प्रॉफिट यहाँ पर आप देख सकते हैं और यहाँ पर highest ever net profit. EPS की बात करें हाईएस्ट एवर यहाँ पर ईपीएस है। तो हम देखें देखते हुए नजर आ रहे हैं कि कंपनी अच्छा खासा परफॉर्म करती हुई नजर आ रही है और बेस्ट टू बेस्ट यहाँ पर काम करती हुई नजर आ रही है। ईयरली बेसिस पे देखोगे तो आपको समझ में आएगा ईयरली बेसिस पे कंपनी का परफॉर्मेंस अच्छा खासा हुआ है, लगभग डबल के अबाउट यहाँ पर पहुंचते हुए नजर आए हैं। रिजर्व्स की बात करें, रिजर्व्स बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। बोरोइंग की बात करें, थोड़ी बहुत बोरोइंग यहाँ पर बढ़ी है, बट 57 करोड़ रुपीस अभी दोबारा वर्किंग प्रोग्रेस में लगे हुए हैं। इसका मतलब है कि आने वाले टाइम में दोबारा काम होगा, दोबारा नेट प्रॉफिट वगैरह सब चीज बढ़ते हुए नजर आ सकता है। इन्वेस्टमेंट 121 करोड़ का, कैश की बात करें 71 करोड़ का कैश है। पॉजिटिव कैश फ्लो है, कम है बट ठीक है। इसके अलावा आप देखोगे कुछ और चीजें तो आपको समझ में आएगा कि प्रमोटर्स, प्रमोटर्स के पास 72.44% के शेयर एज इट इज बने हुए हैं, ना तो प्रमोटर बेचना चाहते हैं ना ही खरीद रहे हैं। F I D I, F I है नहीं, डी आई लगातार यहाँ पर हिस्सेदारी बढ़ा रहे हैं, इस क्वार्टर में भी हिस्सेदारी बढ़ाई है। पब्लिक की बात करें तो 15% के शेयर है, जिनमें से कुछ लोगों ने 2.08 और 1.59% की हिस्सेदारी यहाँ पर पीएफ फंड ने भी यहाँ पर लेके रख रखी है। तो अच्छी खासी शेयर होल्डिंग हमें यहाँ पर नजर आती है। बल्क डील की बात करें तो 19 मई 2023 को ही दो सौ अड़सठ रुपए के भाव पे एक सौ सत्तासी, एक लाख सत्तासी हजार पाँच सौ क्वांटिटी यहाँ पर M N C P L, M N C P, M N C L capital compounder ने यहाँ पर लेते हुए नजर आए हैं। ठीक है, तो बात करें ये शेयर की चार्ट से रिलेटेड की चार्ट पे क्या नजर आता है, फंडामेंटली हम देख चुके हैं अच्छा है। अब टेक्निकल की बात करते हैं, बट उससे पहले रिक्वेस्ट है कि I am small cap investor channel को SBSCRIBE करिए, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करिए, लाइक COMMENT SHARE चैनल को SBSCRIBE करें। बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना और चीज़ों को सीखने पे ध्यान देना है। सीखने का तरीका मैं बता चुका हूँ, नंबरों को नोट कर सकते हो, कॉन्टैक्ट कर सकते हो। साथ में काम करना चाहते हो, 4-5 लाख का पोर्टफोलियो है, उससे बड़ा पोर्टफोलियो है, कॉन्टैक्ट करो, साथ में हम काम भी कर सकते हैं। IFGL की बात करें तो सबसे पहली बात मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि ये शेयर हम यहाँ पर साढ़े तीन सौ रुपये के हिसाब से ऑलरेडी देते हुए नजर आए, ठीक है। और साढ़े तीन सौ रुपये से अगर आप देखोगे तो शेयर लगभग लगभग मोर देन डबल होते हुए नजर आया है, लगभग डेढ़ सौ परसेंट के RETURN यहाँ पर हमें दे चुका है, ठीक है ना। हम यहाँ अपने जो हमारे साथ लोग काम करते हैं या फिर हम बात करें यहाँ पर ऑलरेडी इस शेयर को देखते हुए नजर आए, काश मैं आपको दिखा पाता तो आपको यहाँ पर आप पता भी चलता। और फिलहाल में कुछ टाइम पहले हमने दोबारा यहाँ पर शेयर खरीदा था लगभग चार सौ, चार सौ और पाँच सौ, पाँच सौ रुपये के आसपास, और अभी आप देखोगे तो लगभग सत्तर परसेंट के RETURN हमें यहाँ पर मिले हैं, ठीक है, यहाँ पर। बट हमें पूरे सत्तर परसेंट नहीं मिले हैं, पूरा कभी किसी को नहीं मिलता। बॉटम पे खरीद के टॉप पर बेचना ऐसा कभी नहीं होता, इस चीज़ को याद रखिएगा, ठीक है। बीच में से कुछ भी मिल जाए वो आपके लिए अच्छा रहता है, और हमने बीच के ही RETURN हम स्विंग करते हैं तो स्विंग वाले RETURN हमें यहाँ पर मिले हैं, ठीक है ना। हमने कल की डेट में ही यहाँ पर लगभग ये शेयर को बेचते हुए नजर आए थे, और आज बेचने के पीछे रीजन क्या था? बेचने के पीछे रीजन था कि शेयर बहुत ज़्यादा ओवर बॉट हो जोन में चला गया है, ठीक है। यहाँ से थोड़ी बहुत करेक्शन यहाँ पर मुझे नजर आती है, ठीक है। चीज़ें यहाँ पर थोड़ा सा नीचे आ सकती है और बट लॉन्ग टर्म प्रोस्पेक्टस की बात करें तो चीज़ें अच्छी है, लॉन्ग टर्म में यहाँ पर और ज़्यादा तेजी होती हुई नजर आती हुई दिखाई दे सकती है। बट अभी क्या है, क्या मैं दोबारा बाई कर सकता हूँ? बिल्कुल बाई कर सकता हूँ। One of the great stocks है, ठीक है। और बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है। देखा जाएगा कि इसे किस लेवल पे बाई करना चाहिए, ठीक है, उसके बेसिस पे हम यहाँ पर देखेंगे। टारगेट की बात करें तो हमने यहाँ पर फिबोनाची टेक्निक होती है, एडवांस फिबो जिसे कहते हैं, उसके बेसिस पर लगभग साढ़े बारह सौ रुपये के आसपास का टारगेट आ रहा है, ठीक है। और बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, अभी हमारे पास ये शेयर नहीं है, बट आगे चल के बट हमारे कुछ क्लाइंट के पास हो सकता है और शायद नीचे के लेवल पे मैं इसमें दोबारा एंट्री कर भी सकता हूँ, बट अभी नहीं करूंगा क्योंकि ओवरबॉट जोन में चल रहा है, थोड़ा वेट करूंगा पेशेंस के साथ। मार्केट भी थोड़ी सी डाइसी लग रही है, मे बी करेक्ट हो सकती है थोड़ी सी, फिर उसके बाद हम यहाँ पर देखेंगे लेवल क्या है खरीदने का। तो हम बात करें तो शायद सात सौ रुपये के आसपास का एक लेवल है जहाँ पर हम यहाँ पर इसमें एंट्री बना सकते हैं, या साढ़े छः सौ रुपये, साढ़े छः सौ रुपये आया तो यहाँ पर मौका ही मौका है, फिर तो यहाँ पर इसे जाने नहीं देना इस मौके को, ठीक है। और बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, स्टॉप लॉस को हमेशा फॉलो करिएगा। चीज़ों को जब सही से बाई करोगे, खरीदोगे, बेचोगे तो आपको यहाँ पर चीज़ें समझ में आएगी। और किसी को एडवांस टेक्निकल फंडामेंटल सब सीखना है, कैसे हम यहाँ पर लेवल्स निकालते हैं, कैसे करेक्ट टाइम पे एंट्री करते हैं, तो ये कोर्स है आपके लिए डिजाइन किया गया है। इन नंबरों को नोट कर सकते हो, कोर्स को ज्वाइन कर सकते हो, पैसा बनता हुआ नजर आ सकता है। So thank you so much, God bless.